नौन वेज खाने वालों में चिकेन और फिश दो सबसे पॉपुलर फूड आइटेम हैं लेकिन मॉडर्न साइन्स के मुताविक कौन सा बहतर चोईस है चिकेन ये फिश है ये पता लगाते हैं पहले जानते हैं इंडो फूड आईटेम्स की नीटुरिशनल इंफरमेशन के बारे में जहाँ 100 ग्रम चिकेन में 110 कैलाओरिस 23 ग्राम प्रोटीन 1 ग्राम फैट और 0 कर्ब होती है दूसरी ओर हमें 100 ग्राम फीश से 110 कैलोरीज 19 ग्राम प्रोटीन 2 ग्राम फैट और 3 ग्राम कर्प मिलती है तो चिकेन में प्रोटीन की मात्रा फीश की तुलना में थोड़ी अधिक है तो क्या चिकेन हमारे लिए बहतर अप्शन है? शायद नहीं इसका कारण है प्रोटीन की बायाइवलेबिलिटी मौडरन साइंस के मुताविक किसी भी प्रोटीन सोर्च की बायाइवलेबिलिटी जीटना ज्यादा है वो हमारे बॉड़ी में उतना बैतर अबसर्ब होता है जहां चिकन से मिले वाला protein की bioavailability 79 है वहाँ पे फिश से मिले वाला protein की bioavailability 83 है इसलिए फिश से मिले वाला protein हमारे body में बहतर absorb होता है अब जानते हैं इन दो food items की micro nutrients के बारे में चिकन में vitamin B12, vitamin B complex, iron, zinc, selenium और phosphorus पया जाता है और fish में calcium, iron, zinc, selenium, omega 3 fatty acid और vitamin A पाया जाता है modern size के मुतविक fish से मिलने वाला omega 3 fatty acid हमारे body के लिए बहुत जरूरी है यह आपके heart disease को रोपता है, brain function को बैतर बनाता है और skin aging को भी slow करता है, इससे आप लंबे समय तक यंग दिखते हो यह तक कि startis में ये पाया गया है कि cancer को रोकने के लिए हमारे body में omega 3 fatty acid का होना बहुत जरूरी है तो protein source के रूप में chicken और fish दोनों ही आपके लिए healthy food items है लेकिन अगर overall health benefits की बात किया जाए तो fish आपके लिए एक बेहतर choice है